Bigg Boss OTT season two ने अपने दूसरे ही हफ्ते में सारी हदें पार कर दी है, जिसके कारण इसे अच्छी खासी अटेंशन मिली है। और फिर वीकेंड पे जो सलमान खान ने किया वो कुछ अलग ही था, जिस पे कई लोगों ने अपने व्यूज दिए हैं। पर ऐसी कई चीजें थी जो फैंस सलमान से उम्मीद कर रहे थे कि वो करेंगे या बोलेंगे और उन्होंने नहीं की। तो चलिए इस बारे में खुलकर बात करते हैं। पहले बात करते हैं उन दो इंसिडेंट्स के बारे में जिसके कारण सलमान वीकेंड पे भड़क गए, पर क्या उनका भड़कना सही था? चलिए जानते हैं।
चलो किस पे किसको बात करनी है, या चलो बम पे बात कर लेते हैं। हम्म?
तो हुआ यूं कि अविनाश ने जैड और आकांक्षा को किस करने का डेयर दिया और उन दोनों ने इसे नेशनल टेलीविजन पे किया। तो हुआ और ये किस कोई छोटा मोटा नहीं था बल्कि काफी लंबा था, जिससे सलमान काफी नाराज हुए और जैड और आकांक्षा की क्लास लगा दी और ये भी कहा कि अगर ये सब करना है तो कहीं और जाकर करें, मेरे शो में नहीं।
शो है पर्सनालिटीज का, आप दोनों ने अपनी पर्सनालिटीज दिखा दी।
पर हैरानी की बात ये है कि सलमान ने खुद ये माना है कि टीवी पे आए बिग बॉस में कई बार ऐसी चीजें हो चुकी है, तो फिर अचानक ओटीटी पे सलमान इतना रिएक्ट क्यों कर गए, समझ नहीं आया। चलिए फिर भी ये उनका पॉइंट ऑफ व्यू है। साथ ही साथ सलमान ने ये भी कहा कि सभी कंटेस्टेंट्स को ये लगता होगा कि ये किस इस वीक का हाई पॉइंट है, पर सच कहें तो ये सच में इस वीक का हाई पॉइंट था जिसे खुद बिग बॉस की टीम ने अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे दिखाया है। चलिए फिर भी कोई बात नहीं। दूसरा इंसिडेंट जो वाकई बहुत शर्मनाक था, जिसपे सलमान ने जैड को काफी कुछ कहा, वो लोगों को बहुत पसंद आया। हुआ ये था कि एक फाइट के दौरान जैड ने नेशनल प्लेटफॉर्म पर अपने बम को दिखाया था।
Come.
Dragging women with their hair?
Come.
That's a, oh my God!
Come.
Salman ने जैड से कहा कि अगर आपने ये हरकतें किसी और देश में की होती तो उन्हें जेल भी हो सकती थी, पर उन्होंने ये भी कहा कि हमारा देश बहुत ही फॉरगिविंग है, यहाँ के लोग बहुत जल्दी माफ कर देते हैं और दूसरा मौका दे देते हैं। सलमान ने अविनाश को भी कहा, जो आए दिन भारतीय संस्कृति की बातें करते रहते हैं, कि उन्होंने ऐसा डेयर उन्हें दिया ही क्यों।
की बातें हैं, सभ्यता की बातें, you know, अभी ने बहुत बार, आ, दोहराई, हम्म? और इस सभ्यता में रहते रहते आपने इनको एक डेर दिया। ये मुझे बताओ।
सलमान ने अविनाश के डबल स्टैंडर्ड को सभी के सामने रखा, जिसे देखकर काफी मजा आया। सलमान ने अभिषेक की भी काफी तारीफ की, जो लोगों को काफी पसंद आई। पर एक चीज जो लोगों को पसंद नहीं आई और फैंस चाहते थे कि सलमान करें, वो था पूजा भट्ट की क्लास। शो में पूजा का एरोगेंस, एटीट्यूड और डोमिनेटिंग नेचर सबको दिख रहा है, पर सलमान को नहीं। सलमान पूजा की तारीफ ही करते रहते हैं और अगर किसी ने पूजा के लिए कुछ बोला तो वो पूजा की ही साइड लेते हैं और सामने वाले को गलत ठहराने लगते हैं, और ये सब फैंस को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वेल, इंतजार उस दिन का है जब सलमान पूजा को कुछ बोले। अभी तो ये शुरुआत है, आगे आगे देखिए होता है क्या।
आगे देखिए होता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या।